गाइस, मेरा नाम है रोहित, आप देख रहे हैं Auto advice. आज बात करेंगे कौन से ऐसे टॉप टेन रीजन हैं क्यों आपको टाटा की Altroz लेनी चाहिए। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा कि अगर आप टाटा की Altroz लेने वाले हैं तो। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहूंगा कि Altroz तीन दिसंबर को रिवील की गई थी कंपनी के द्वारा और इसका फाइनल लॉन्च आपको फरवरी में ऑटो एक्सपो में देखने को मिलेगा। हालांकि इसकी प्राइसिंग अभी लॉन्च नहीं हुई है, लगभग इसकी प्राइसिंग एक्सपेक्ट की जा रही है कि फाइव पॉइंट फाइव लैक्स लेके एट पॉइंट फाइव लाख तक इसके वेरिएंट्स के प्राइस जाएंगे। तो गाइज, आज मैं आपको दस रीजन बताने जा रहा हूं कि क्यों लोग इस गाड़ी को लेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहला रीजन है कस्टमाइजेशन। Tata Motors आपको इस गाड़ी के साथ कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देती है। मान लीजिए अगर आपने बेस वेरिएंट लिया है और आपको टॉप वेरिएंट का कोई फीचर पसंद आता है तो आप कंपनी से सिर्फ उसी एक पर्टिकुलर फीचर के पैसे दे के उस फीचर को अपनी गाड़ी में लगवा सकते हैं। दोस्तों, एग्जाम्पल के लिए अगर मान लीजिए आपका एक बेस वेरिएंट है और उसमें सीट हाइट एडजस्टेबल नहीं आता और वो अगर आप लगवाना चाहते हैं तो आप कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट पे करके डायरेक्ट कंपनी से इसे लगवा सकते हैं, जिससे आपकी कोई भी वारंटी वॉइड नहीं होगी, जो अगर आप बाहर से करवाते हैं तो ये हो सकती है। दोस्तों, दूसरा सबसे बड़ा रीजन है वो है सेफ्टी और क्वालिटी। यहाँ पर टाटा कंपनी ने अल्फा आर्क प्लेटफॉर्म इंट्रोड्यूस किया है, जिसकी वजह से गाड़ी काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाती है और वहीं उसका वेट भी काफी कम हो जाता है। दोस्तों, मेरे हिसाब से बिल्ड क्वालिटी में ये गाड़ी अपने सेगमेंट में सबसे अच्छी होगी। और वहीं इसमें आपको latest nine point three A B S देखने को मिलता है, साथ ही साथ ए बी डी और सी एस सी भी मिलता है, कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल। दोस्तों, तीसरा इसका फीचर गजब का है, वो है इसकी एम्बिएंट लाइट और साथ ही साथ टच स्क्रीन। दोस्तों, इसकी टच स्क्रीन में आपको सभी फीचर्स तो मिल ही जाते हैं, वहीं आप इसकी टच स्क्रीन की लाइट को भी अपने एम्बिएंट लाइट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। वहीं टच स्क्रीन ऑपरेट करने के लिए आपको अपने स्टीयरिंग व्हील से हाथ भी नहीं हटाना पड़ेगा। इसके स्टीयरिंग व्हील पे आपको सभी कंट्रोल्स मिल जाएंगे, जिससे आप इसकी टच स्क्रीन को इजीली ऑपरेट कर सकते हैं। वहीं इसमें आपको जरूरी एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले जैसे फीचर्स तो मिलते ही हैं। वहीं बेहतर म्यूजिक के लिए आपको हरमन के चार स्पीकर्स और दो ट्वीटर तो मिल ही जाएंगे। दोस्तों, चौथा फीचर बहुत ही ज्यादा यूजफुल है जो बाकी गाड़ी में आपको नहीं देखने को मिलेगा, वो है नब्बे डिग्री डोर ओपन होना। दोस्तों, काफी अच्छी अच्छी गाड़ियां हैं इस सेगमेंट में जो ये फीचर नहीं दे पाती और गाड़ी में बैठते हुए और उतरते हुए काफी दिक्कत होती है। तो दोस्तों, ये एक ऐसा फीचर है जिसपे बाकी कंपनीज को भी ध्यान देना चाहिए। इसका पांचवा फीचर है वेरिएबल की। सुन के आपको थोड़ा अजीब लगेगा, बट इसकी की जो है वो एक ब्रेसलेट टाइप में आती है जिसे आप अपने हाथ पे पहन सकते हैं और जब भी आप अपनी गाड़ी के पास जाएंगे तो वो अपने आप ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगी। आपको कोई भी प्रॉपर की लगाने की जरूरत नहीं है। Altroz की वेरिएबल की में आपको काफी अच्छे फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों अगला फीचर है आपको इसमें मल्टी ड्राइव मोड मिल जाता है, यानी अगर आप सिटी में चला रहे हैं तो आप सिटी मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इकोनॉमिक में चलाना चाहते हैं, अच्छी माइलेज मिले आपको, तो आप उस मोड में भी इस गाड़ी को चला सकते हैं। वहीं अगर आप गाड़ी से बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस चाहते हैं तो आप गाड़ी को स्पोर्ट्स मोड में भी चला सकते हैं। दोस्तों इन मोड्स को चेंज करने के लिए आपको फ्रंट में बटन मिल जाएंगे जिसपे सिंपल क्लिक करके आप इजीली मोड अपने चेंज कर सकते हैं। दोस्तों अगला फीचर है इसमें आपको I S S का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि है आइडल स्टॉप स्टार्ट। इसमें क्या होता है, अगर आप रेड लाइट पे अपनी गाड़ी को रोकते हैं तो आपकी गाड़ी ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी और उसके बाद जैसे ही आप अपना क्लच प्रेस करेंगे गाड़ी ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइज इससे आपकी गाड़ी में फ्यूल काफी सेव होने वाला है और ये फीचर बहुत ही ज्यादा यूजफुल है आगे आने वाली सभी गाड़ियों के लिए। अगले फीचर की बात करें तो वो है इसका इंजन, जो कि बी एस सिक्स कंप्लायंस के साथ आता है। दोस्तों ये इंजन बहुत ही कम पॉल्यूशन करता है और साथ ही साथ इसकी परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी है। इसमें आपको वन पॉइंट फाइव लीटर का डीजल इंजन देखने को मिलेगा और साथ ही साथ वन पॉइंट टू लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा। वहीं दोस्तों इसका अगला फीचर है इसकी हेडलाइट। आपने फ्रंट से इस गाड़ी को तो देख ही लिया होगा, फ्रंट से देखने पे इसकी जो हेडलाइट्स हैं बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगती हैं। वहीं आपको इसके फॉग लैंप भी काफी वाइड देखने को मिलेंगे, जिससे विजिबिलिटी आपको सड़क पे बहुत ही अच्छी मिलने वाली है। हालांकि बेस वेरिएंट में आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने को नहीं मिलेंगे, वहीं मिड वेरिएंट और टॉप वेरिएंट में आपको मिल जाते हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स। वहीं इसका अगला फीचर गर्मियों में बहुत ही काम आने वाला है, वो है इसका पंद्रह लीटर का कूल्ड ग्लव बॉक्स। इसमें आप अपनी ड्रिंक्स या फिर खाने का सामान रख सकते हैं, जो कि काफी ज्यादा यूजफुल है। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस गाड़ी में कौन कौन से कलर्स अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर आपको इस गाड़ी में सिल्वर कलर देखने को मिल जाएगा, रेड कलर मिल जाएगा, गोल्ड कलर आपको मिल जाएगा, व्हाइट कलर मिल जाएगा, वहीं इसमें आपको ग्रे कलर भी देखने को मिलेगा। मतलब सभी आपको स्टैंडर्ड प्रीमियम कलर्स देखने को इस गाड़ी में मिल जाएंगे। अब कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात कर लेते हैं जो कि टॉप टेन में तो नहीं है बट इस गाड़ी में अवेलेबल हैं, जो कि छोटे छोटे फीचर्स हैं और यूजफुल बहुत ही ज्यादा हैं। जैसे कि आपको डोर में अम्ब्रेला होल्डर की एक पॉकेट मिल जाती है जिसमें आपका पूरा अम्ब्रेला इजीली आ जाएगा। बहुत ही ज्यादा यूजफुल है, आपको बाकी किसी भी गाड़ी में ये फीचर तो नहीं देखने को मिलेगा। वहीं ड्राइवर साइड की हाइट भी आप एडजस्ट कर सकते हैं, ये फीचर भी काफी गाड़ियों में नहीं आता। वहीं दोस्तों बूट स्पेस की बात करें तो इसमें आपको काफी बड़ा तीन सौ पैंतालीस लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, जिसमें आपको कैरी बैग हुक्स भी मिल जाएंगी, जिससे आप अपना लगेज इजीली हैंग भी कर सकते हैं। दोस्तों अगला फीचर है इसका रेयर एसी वेंट, जिससे इस गाड़ी ने हुंडई को तो कंप्लीटली टक्कर दे ही दी है। इसके रेयर एसी वेंट के नीचे आपको बारह वोल्ट का एक पावर आउटलेट भी मिल जाता है। दोस्तों इस फीचर के साथ आपको बैक सीट पे कूलिंग की कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली।
वहीं दोस्तों अगला छोटा सा फीचर इसका है वो है हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट। मतलब अगर आपकी हाइट छोटी है तो आप अपनी सीट बेल्ट को थोड़ा सा नीचे भी कर सकते हैं। वहीं अगर आपकी हाइट काफी ज्यादा है तो आपकी सीट बेल्ट थोड़ी सी ऊपर हो जाएगी। वहीं दोस्तों अगला फीचर है इसमें आपको फ्लैट बॉटम रेयर मिल जाता है जो कि बहुत ही ज्यादा यूजफुल है। आपको बीच में से कोई पार्ट गाड़ी का उठा हुआ नहीं मिलेगा, बिल्कुल फ्लैट मिलेगा आपको बॉटम। दोस्तों अगला फीचर है इसमें आपको फ्रंट में और बैक में आर्म रेस्ट मिल जाता है, जिससे आपकी लॉन्ग ड्राइव काफी हद तक कंफर्टेबल होने वाली है। तो गाइज ये थे इसके फीचर्स। दोस्तों कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपको Tata Altroz का कौन सा फीचर सबसे ज्यादा इंप्रेसिव लगा है। और वहीं दोस्तों मैं इसका कंपैरिजन जल्द ही इस सेगमेंट की बाकी गाड़ियों के साथ करने वाला हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आगे आपको बेहतरीन कंपैरिजन देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो फटाफट इसे लाइक कर दें और नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सीट बेल्ट लगाइए और गाड़ी हमेशा ध्यान से चलाइए।